जी क्या हाल चाल है आप सभी किसो आज की जर्नी बहुत ही स्पेसल होने वाले है क्योंकि आज जो है हम लोग जाने वाले हैं नौर्थ इस्ट का सबसे लास रेलवे इस्टेशन लीडो जी हां नौर्थ इस्ट फ्रॉंटियर रेलवे का लीडो जो है सबसे लास रेलवे तो पता है हम लोग किस ट्रेंज से जर्णी करने वाले हैं गोहाटी से लीडो चलती है इंटर सिटी एक्स्प्रेस उससे जिसका ट्रेन नंबर है 15603 जो की रोजाना गोहाटी से रात 11 बच के 30 मिट पर इकलती है और आपको अगले दिन दो फर एक बच के 25 मिट पर लीडो रेलवे स्टीशन पहुचाती है सो तो यह जो ट्रेन है ना लगबग 570 किमेटर की दूरी तया करती है 29 हॉल्ट के साथ लगबग 14 घंटा में अब हम लोग आ चुके हैं प्रेट्फॉर नंबर चार पे और अपनी ट्रेन जो है कुछी दिर में आने वाली वैसे अभी टाइम होड़ा 11 बच के 5 मिनट 25 मिनट का समय बाकि है और आज जो है ना हम लोग इस प्रेन में जरनी करने वाले हैं थाड़ इसी कोशिए में और अपनी कोश है बीवन सीट है 42 मिडिल बर्थ तो भाई साब देखे टाइम हो रहा है 11 बच के 33 मिनट और अभी भी अपनी ट्रीन जो है नहीं आई है इस ट्रीन का टाइम था 11 तीस और हम लोग अभी खरे हैं प्रेट्फॉर नंबर 4 पे और बताया गया है कि प्रेट ट्रीन जो है अब ही तक नहीं आई है इस टाइम हो रहा है बारा बज के 69 मिनट मतलब की एक बजने वाला है एक बजे अपनी गारी आई है इसका टाइम था साड़े 11 बजे ग्यारा तीस और गारी आई है एक वजे तो भाई अब हम लोग आ चुक अपनी पोच में और यह रहा अपना सीट 42 मिडिल बर दीजेगा रेल नीर चार पूरा गरम है भाईया पूरा फ्रीज में से दीजे ना थंडा ने थंडा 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 का पांच पर एक्स्ट्रा अ अरे यह कोई बात हुगा ऐसा थोड़ी होता है पहली वार थोड़ी पर पी रहा है दूटा नहीं तो थंडा दे जो नॉर्मल दे देजिए रेट जो है वही देगा यह बीस में दीजिएगा ने पंडा कर के दीजिए हो गया ना देखे होता क्या है रेल नीर यहां सब्सक्राइब भाइया एक्स्ट्रा ले रहे हैं जो कि गलत है ऐसा मत कीजिए ठीक है अगर पानी आपको बेचने के लिए दिया जाता है तो फ्रीज भी दिया जाता है तो भाई साहब अगर आप पानी का बोतल लीजेगा ना गौहाटी रिल बेस्टिशन पर ठंडा वाल कि गर्मी के समय में जो है ना यह बहाना होगा अलोग का थंडा लीजेगा तो पांच पर एक्स्टा दीजिए अलोग दे भी देते हैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं MRP के हिसाब से रेल नीरही ले चाहे वो ठंडा हो चाहे नॉर्मल हो चाहे वो गरम हो तो भाई साब देख सकते हैं ट्रेन का टाइम था ग्यारा बज के तीस मिनट और अपने ट्रेन का डिपार्चर हो रहा है एक बज के तीस मिनट पे यह रहा गौहाट यह लिटेशन का डैस्ट बोर्ट अब सोते हैं और आप से मिलते हैं सुभव में वैसे असली जर्नी जोने इस फ्रेन का कल सुभव से होगा ति जार किजें कल सुभव गूड नाइट अब हम लोग करने के बाद अब हम लोग पहुंच चुके हैं इस प्रेन का यार्मा हॉल फर कटिंग जंक्सन इस प्रेस्टेशन को और यहां पर इस ट्रेन का पांच मेंट का हॉल्ट है और हम लोग जो ट्रेन है ना यहां पहुंची है एक घंटा तस मिनेट डिले जब हम लोग ट्रेन और जी नेट हुई थी गुहाटी से दो घंटा डिले हुई थी ज्यार तीस में टाइम ता लगबक देर बजे माँ तो यह फिर भी हद तक मैनेज किया गया है वाद्ता 50 मिनट जो है ना मैनीज गया गया वैसे फरकटिंग जो है ना यह आता है असम के बोला घा डिस्टिक में और प्लेटफोर्म यहां पर सिर्फ दो ही है तो भाज साब यह है फरकटिंग जंक्सन का प्लेटफोर नमबर व तो देखें इस कोच में आपको चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा एक दू तीन चार पाँच छे और साथ मतलब लेकिन एक बी चार पोर्ट काम नहीं कर रा है जब से ट्री निकलिए तब से रात में तुभ आए गया वे रात का समय है ग्यार वजे के बाद ये काम नहीं करता है सुबद शे बजे से काम करें लेकिन अभी टाइम हो रहा है नौ बज के एक मिनट और अभी तक चार्जिंग पोर्ट काम नहीं कर रहा है अब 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 तो गया चलोगा तीन सो साथ किलो मीटर के दूरी प्राइब करने के बाद अब हम लोग पहुंच चुके हैं इस ट्रेन का तेर्मा हॉल्ट मरियानी जंक्शन जिसका स्टिशन कोट है मरियानी जो है यह आता है असम के जोरह डिस्टिक में प्रेटफॉर्म यहां तीन और अभी फिलाल यहां 36 ट्रेट आकर रुकती है और मरियानी जो है न ना हिए नागा-लहेन का बौडर है ही किषील लीए अपको पता है मरियानी फेमस है उलाइफ सें्टूरी के लिए है इसा विलाइफ सेंटूरिय इंडिया डफ मंकी का एक प्रजाति पाया जाताल गीवान जो यह Ay ahíскth लवर है जो नीचर लवर है उनके लिए जगा ला विजिट एक बार जरूर करना चाहिए हुए यहां पर अपनी ट्रेंगर दस मेंट का हॉल था तो यहां से हम लोग जो है ना यह आयर सीटी सी का फूट ट्रैक है तो यहां से हम लोग सोच रहे हैं कुछ ले ले खाने पीने क में आगे औंगे कुछ मिलने वाला है नहीं वैसे है यहां पर है उपने दोसा तो मिल जाएगा चाहुआ है अन्क रोल Soph monde कर देखे हम ने आपको पताया था ना कि लिए फेमcej से मर्यानी और देके यहां भी का एक प्यानाल से पेंटी लगा हूँगा तो अभी जो है ना हम लोग के ट्रेट की वाउन वाइड लाइफ सेंचूरी के बगल से होके कुछ देगी तो चले मैं आप तो कि वाइड लाइड सेंचरी तो चुछ आजा आदी पालाओ तो बाइड हम लोग मरियानी जक्सन से यह अंडा बढ़ियानी लिए तो यह मुझे पर नाइटी का वह एक मेरा है और एक अभिनास का है साथ में यह दिया गया है नैपकिन इसको रखते हैं पहले इदर बाहर देखते हैं मरियानी जंक्शन का अंडा बढ़ियानी कैसा है वैसे बिल्पुल गर्मा गराभ यह अदर बढ़ियानी और हमने बहिया को बोला जाकि ऊपर से तोड़ा ग्रेवी डाल दीजेगा इसमसे इस पर आप देख रहे होंगे थोड़ा सा ग्रेवी डाला हो गयाने तो यह सुखा ही आपको लिया हमें आपकी यह परीयानी थीज ख्रेश है इसमें जो उष्या किया गया मुझे लगता दो दिन पहले का मत抹ता चुफ नड Dabei अधिक्रास चु resonates को अंदे को डालाई और इसमें बिल्या तुम्या लगता दो दिन पहले का होगा एक दिन पहले दो ऐसे में एक दिन पहले का उ पर वैसे आपको मर्यानी जंक्शन के बाद इस रूट में आने का उप्षन बहुत कम मिलेगा अंडा ट्राइ कर लेते हैं यह फ्रेस है कि लिए अंडा भी लोग ना क्या करते हैं फ्राइ करके पहले से ही रखते हैं दो दीन चार दिन पहले का भी उज़ करते हैं यह देखे हैं फ्रेस है कि लिए अंडा शही है लेकिन राइस ना पर दो दिन पहले को पहले वाला तो बैदे कि हम लोगों ने पार लिया यहां से एक विर्यानी वैसे अपने पास और भी आप्सन है गोवाहाटी से हम लोगों मुझे पता था इस रूट का खाना पीना तो पहले से ही इंतिजाम करके आया थे तो बस थोड़ा सा बेखास कर लिया है लंच में दिखाएंगे क्या हमने लाया था गोवाहाटी का बहुत फेमस है वो ठीच है इंतियार किजिए मस तो अभी जो है मने को ट्रेन पहुंची है नियू तीन सुख्या जंक्शन और यहां पर ट्रेन का दस मेंट का हॉल्ड है और यहां पर लोको पाइलेट एसिस्टेंट लोको पाइलेट वो चेंज होंगे और देखिए यहां पर आर्पिएफ सर आया है और जो भी मतलब मतलब नॉर्मल लोग बैठे हुए थे लेड़ीज वाले कोच में दुसरे लोग बैठे हुए थे तो उनको जाके वो निकाल रहा है ऐसा गलती आप ना करें भाई साहब और न्यू तीन सुख्या जंक्शन पर इस्ट्विंड का दस मेंट कॉड इसलिए है क्यूंकि आप द देखिए है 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 मतलब दिव्यांग वाले कोच में यह लोग बैठे हुए थे है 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 अपने इंजन में वाइल फिलिंग हो चुका है और पुशी देर में अपरी ट्रे न्यू पूस्ट्या जंशन से निकलने वाली है हम्यू देखिए टुश्या या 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 राफ्ध कर दोडिए आरहा है तो अभी दोफर के बज़ रहे हैं बारा बच के बीस मिनट और कुछ दिर पहले हम लोग तीन सुकिया जंक्शन प्रॉस किये थे तो अभी क्या है ना मुझे पहले से पता था कि शुक में खाना पीना मिलेगा नहीं वैसे गौहाटी में कि अपने फैमिली में मराय थे मोहन जी वो गौहाटी के ही है तो उन्होंने वहां का एक फेमस टॉप है जौप का नाम है भारतिये जल्पान वहां पे मिठाई नम्कीम भारतिये जल्पान वहां का बहुत ही फेमस है जते हैं फैलिए भारतिये जल्पान का बोक्स दे addicted इसके अंदर है काजुु कतली ये बहुत फेमस है इसे बहुत है ये देखे ले अधि बेशण की चकी ये भी मीठा लगता है ये जो अब देखर रहे है ना ये है लैसुनिय बुझिया मतलब इसमें लहसुन का टेस्ट आता है यह भी बहुत फेमस है भारती जल्पान का करें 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 तो लगबग 550 किलो मेटर की दूरी तैक करने के बाद अब हम लोग पहुंच चुके हैं इस ट्रेन का 28 हॉल डिग वोई में लगबग 180 साल पुराना मतलब ब्रीटिस के समय से ही ना कि चला रहा है अभी तक वैसे अभी और यह बारिस बारिस तो तीन सुकिया के बाद से स्टार्ट हो गए थी और अभी भी हलकी हलकी बारिस हो रही है इदर मुझे ना को लगए लणाना होसाई ब का हुआब झाल चुह किला परिजब धिएलन के कि घंचकती लोकार्ण Σब्सक Jang का परिए हम भुछती हैं क면 कि परें आपने के जो पुट सर्न ऑनाउंज तो चलिए अब मैं आपको लीडो रेलबे स्टेशन का छोटा सा टूर करवाता हूं नोर्फिस्ट फ्रॉंटिए रेलबे का सबसे लास बेंस चिशन liberal से लगता है यह रहा إ detrum अँर्य का एपन। तो टिकट काउंटर का इसा है बाइसाब मैं अंदर से आपको दिखाता हूं आप यह देखिए लीड रेलवे स्टिशन का इंट्रेंस गेट और जैसे आप इंट्री कीजिए आतने की सामने में आपको देखने को मिलेगा यहां पर मजदूर है कोईला के ख़दार में को निका सब्सक्राइब कर देखिए यहां पर इस साइड भी वही चीज है यह तो देखिए नौर्थ इस्ट के सबसे लाश्ट रेलवे स्टिशन पर भी अपने फैमिली मेंबर मिले हैं क्या नम हो है आपका मेरा नाम है प्यूस भूमिक आप यहां लीडों से ही हो अचा आप यहां से चाइना और मैंनेमार मिलें साहतां और वहां हमने आपको बताया था कि मतलब यह स्टार्ट हो जाता चले मिलकर काफी अच्छा लगा इन से और इनका भी चैनल है छोटा सा भी काम कर रहे हैं चैनल का नाम वी लीडो सवास्ति मनने से आ जाए कि लीडो उनीडो अब लिखेगा अब देख सकते हैं जो भी लोकल लोग है इनदर के असंब के लोग है देखिये और सपोर्ट के जैबाई चले मिलकर काफी यच्छा एक प आजि तो फैनाली हम लोग पहूंच चुके हैं ली-डो रेलबे स्टेशन मतलब नौर्थ स्त्वांटियर लेज गवे का सबसे लास्ट लेलबे स्टेशन है लीडो कह सकते हैं नौर्थ इसटेशन सबसे लास्ट रेलबे स्टेशन यहां से मैनमार और चाइना का बॉर्डर नजदीक है लीडो रेल बेस्टेशन जो है यह असम के तिन सुक्या डिस्टिक में आता है प्लेटफॉर्म यहां सिर्फ एक है और लीडो जो को न हम लोग न सीटी और ब्लैक डायमॉंड भी कहते हैं ब्लैक डायमॉंड का मतलब हो वैसे जर्नी एक्सपरियंस के और मैं बात करूं तो जर्नी एक्सपरियंस मिला जो ला रहा कोई चांडीशन अब्रेस था घ्रेटी ट्रेन है लेकिन बहाई साब टाइम का एक ग्यारत तीस है कोहाटी में तो दो घंटा डिले क्यों चल रही है मुझा तो टाइम चेंज कर तो कैसी लगए आपको यह जर्णी कमेंट करके जुरू बताइएगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब अपने प्रिवार का ख्यार लगे हसते रहे मुस्कुराते रहे और इसी तर अपने भाग के साथ जर्णी करते रहे और हां प्यार करते हैं आप से लाश्ट वेल अबड़ा लगे। झाल झाल